इस वीडियो में हम देखेंगे MSBTE backlog exam के बारे में, स्टूडेंट को आने वाले कुछ डाउट्स के बारे में। तो सबसे पहला डाउट देखते हैं, बैकलॉग पेपर की एग्ज़ाम कब होगी। तो अभी आपकी विंटर 2023 एग्ज़ाम होकर उसका रिजल्ट भी लग चुका है और इस एग्ज़ाम में अगर आपके कुछ सब्जेक्ट बैकलॉग लगे हैं और recheking में वो निकलेंगे नहीं ऐसा आपको लगता है, तो आपको उन सब्जेक्ट्स को बैकलॉग एग्ज़ाम में निकालने पड़ेंगे। ये बैकलॉग एग्ज़ाम रेगुलर एग्ज़ाम के साथ साथ ही होती है। इस बैकलॉग और रेगुलर एग्ज़ाम का फॉर्म शुरू होंगे 6 फरवरी से 19 फरवरी के बीच में और ये बैकलॉग और रेगुलर एग्ज़ाम अप्रैल महीने में होगी। अब देखते हैं नेक्स्ट डाउट, जो कि है बैकलॉग एग्ज़ाम का स्टडी कैसे करें। तो इस एग्ज़ाम के लिए आपको सबसे पहले इस बार विंटर में जो क्वेश्चन पेपर आया था उसे पूरा सॉल्व करके देखना है। उसके बाद आपको पिछले दो तीन साल के Model answer paper download करने हैं। ये Model answer paper किस तरह डाउनलोड करने हैं उसका वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। नेक्स्ट आपको सब्जेक्ट टीचर से नोट्स मांगनी है, जिससे आपको स्टडी करने में आसानी होगी और सभी main main topic rough book में लिखकर उनकी प्रैक्टिस करनी है। ये सारे स्टेप्स आप फॉलो करोगे तो आप ऑल क्लियर हो पाओगे। वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।